Hi guys, welcome to my channel educationphile। और आज इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं inquiry teaching model के बारे में। तो ये पर्टिकुलर टॉपिक है b.ed के Learning and Teaching में। तो जल्दी से देखते हैं क्या होती है inquiry teaching model. तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और लाइक किया करो यार, likes and comments are like motivation for any content creator. क्योंकि यार हंड्रेड टू हंड्रेड व्यूज़ हो जाते हैं और लाइक उस पर केवल तीन चार पाँच, तो कहीं ना कहीं मन नहीं करता है वीडियो बनाने का फिर। तो कंटेंट बिल्कुल फ्री है, आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जा रहा है। वीडियो देखो और अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करो। चलो तो पढ़ते हैं इंक्वायरी मॉडल के बारे में। तो बेसिकली इंक्वायरी होती क्या है, तो इंक्वायरी को बेसिकली हम हिंदी में डिफाइन कर सकते हैं कि पूछताछ या जांच पड़ताल, ठीक है। और इस मॉडल में इंक्वायरी का मतलब है कि एक लर्निंग अप्रोच है जिसमें हम चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं, ठीक है। एक लर्निंग एनवायरनमेंट में कैसे हम क्वेश्चंस पूछते हैं, डिस्कशन करते हैं और डिस्कवरीज करते हैं और एक कंक्लूजन पे पहुंचते हैं, ठीक है। सिंपल सा मेथड ये है इसमें कि एक बच्चों को प्रॉब्लम दे दी जाती है। अब प्रॉब्लम आती है तो बहुत अच्छी बात है, हम प्रीवियस नॉलेज को उस प्रॉब्लम पे यूज कर सकते हैं। अगर प्रॉब्लम नहीं आती है तो बच्चा फिर अपनी स्किल यूज करता है, हाइपोथेसिस बनाता है, दूसरों से पूछता है, अपना अपने आइडियाज को रखता है कि इस प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। रिसोर्सेज यूज करेगा और फिर उसके कंक्लूजन पे पहुंचेगा कि इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम का क्या कंक्लूजन है, ठीक है, कैसे ये प्रॉब्लम दूर होगी, कैसे ये ठीक होगी, या पर्टिकुलर प्रॉब्लम है क्या। तो इंक्वायरी का बेसिकली डेफिनेशन क्या है, एन एक्ट ऑफ आस्किंग, मतलब क्वेश्चंस को पूछना, क्यों, ताकि हमें इंफॉर्मेशन मिल सके। और इंक्वायरी में होती है एक सिस्टमैटिक इन्वेस्टिगेशन, मतलब एक स्टेप वाइज मैनर में इन्वेस्टिगेशन होती है और हमें नॉलेज गेन करने में हेल्प मिलती है। इसीलिए inquiry teaching model को क्लास के अंदर यूज किया जाता है। चलो तो inquiry teaching model या पूछताछ शिक्षण मॉडल, तो ये मॉडल दिया था रिचर्ड सचमैन ने। इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा कि जब ह्यूमन या हम पजल्ड होते हैं, जब ऐसी सिचुएशन आती कंफ्यूजन वाली, तो हम क्वेश्चंस आस्क करते हैं, है ना। जैसे किसी प्रॉब्लम में आप फंस जाओ तो सिंपल सा है कि हम क्वेश्चन पूछते हैं कि भाई कैसे होगी, दूसरों से पूछते हैं कि आपके साथ ये पर्टिकुलर एक्सपीरियंस हुआ है या नहीं हुआ है और इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। तो वही चीज़ रिचर्ड सचमैन ने कही कि जब हम पजल होते हैं तो क्वेश्चन पूछते हैं और नई स्ट्रेटजीज बनाते हैं, और नई स्ट्रेटजी जब बनाते हैं, प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, तो नॉलेज एक्वायर करते हैं, नॉलेज को एक्यूमुलेट करते हैं, ठीक है। मतलब ज्ञान हमारा बढ़ता जाता है और प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाती है और हमें फिर मिल जाता है एक्सपीरियंस और हमें पता रहता है कि फ्यूचर में इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। इन्होंने एक बात और कही कि कोऑपरेटिव इंक्वायरी हमारी थिंकिंग को बहुत ही ज़्यादा एनहेंस करती है, हमारी सोचने की ताकत को बहुत ही ज़्यादा एनहेंस करती है। इसीलिए जब इंक्वायरी मॉडल होता है तो क्लासरूम में डिस्कशन को सजेस्ट किया जाता है या डिस्कशन को बढ़ावा दिया जाता है, ठीक है। क्योंकि जब अपने बच्चे अपने अपने आइडियाज़ को रखेंगे तब लर्निंग बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से होगी, क्योंकि सभी के विचार आएंगे प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो इस मॉडल में क्या है, बच्चों को एनकरेज किया जाता है, मोटिवेट किया जाता है एक्सप्लोर करने के लिए कि वो क्वेश्चन पूछें, अपने आइडियाज़ को प्रेजेंट करें, एक्सप्रेस करें, ताकि एक पर्टिकुलर कंक्लूजन तक पहुंचा जा सके। और ये मॉडल बच्चों में क्यूरियोसिटी को एनहेंस करता है कि पर्टिकुलर प्रॉब्लम क्यों है, कैसे है और कैसे ठीक होगी। तो बच्चे बहुत ही ज़्यादा क्यूरियस हो जाते हैं और किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढना चाहते हैं, ठीक है। I hope आपको समझ में आ रहा है, बहुत सिंपल सा है यार। नॉर्मल या डेली लाइफ में भी इंक्वायरी हम हर एक जगह यूज करते हैं कि पर्टिकुलर चीज़ क्यों हो रही है, कैसे हो रही है और इसके पीछे कारण क्या है, ठीक है। चलो कैरेक्टरिस्टिक क्या है, तो कैरेक्टरिस्टिक या विशेषता क्या है, तो इस मॉडल में बहुत सारी अप्रोचेस यूज कर सकते हैं हम, बच्चों के स्मॉल ग्रुप्स बना सकते हैं, उनमें डिस्कशन एनहेंस कर सकते हैं और टाइम टू टाइम टीचर इसमें गाइड करता रहता है कि कैसे हम सॉल्यूशन तक पहुंचे, ठीक है। इसमें सबसे ज़रूरी बात क्या है, इसमें लर्निंग बाय डूइंग होती है या एक्सपीरियंशियल मोड ऑफ लर्निंग होता है, ठीक है, क्योंकि बच्चे इसमें अपने आप आंसर्स को ढूंढ रहे हैं, तो एक डिस्कवरी लर्निंग भी है इसमें। और जब डिस्कवरी लर्निंग होती है तो ब्रूनर ने कहा ही था कि डिस्कवरी लर्निंग में बच्चे बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से सीखते हैं, ठीक है। तो सभी मॉडल्स में हमें पता है कुछ फंडामेंटल एलिमेंट्स होते हैं, तो इसमें भी हैं कि इसका फोकस क्या है, इसका सिंटैक्स या स्ट्रक्चर कैसा है, ये कैसे काम करता है, प्रिंसिपल्स ऑफ रिएक्शन क्या है, टीचर कैसे हेल्प करता है, सोशल सिस्टम क्या है, एनवायरनमेंट कैसा होना चाहिए, सपोर्ट सिस्टम क्या है, मतलब इस मॉडल को सपोर्ट कौन करता है, क्या क्या चीज़ें बेसिक ज़रूरतें हैं, मतलब इसमें अप्लीकेशन क्या है, मतलब ये मॉडल कहाँ पे ज़्यादा अच्छे तरीके से यूज किया जा सकता है। तो फोकस पढ़ते हैं, तो इस मॉडल का फोकस क्या है, बच्चों में क्रिटिकल थिंकिंग को इंक्रीज करना, मतलब गहन सोच आ सके कि कोई चीज़ कैसे काम करती है, बच्चों में डिस्कशन को इंक्रीज करना, बच्चों में शेयरिंग ऑफ आइडियाज़ या आइडियाज़ को एक्सप्रेस करना सिखाना, ताकि बच्चे अपने आप को और ज़्यादा अच्छे तरीके से एक्सप्रेस कर सकें, ठीक है। और इस मॉडल में बच्चे डिस्कवरी के जरिए सीख सकें, और जब ऐसी चीज़ें होती हैं, मतलब लर्निंग बाय डूइंग होती है, तो वो पर्टिकुलर चीज़ बहुत लंबे टाइम तक याद रहती है, ठीक है। तो ये है इसका मेन फोकस। अब आते हैं सिंटैक्स या स्ट्रक्चर पे। तो इसमें बेसिकली पांच स्टेप्स होते हैं, पांच फेजेस होते हैं। सबसे पहले होता है एनकाउंटरिंग और आइडेंटिफिकेशन विद द प्रॉब्लम, की प्रॉब्लम का पता लगाना। फिर हाइपोथेसिस बनती है, उसको वेरीफाई करते हैं, ये भी हम पढ़ेंगे अच्छे से। फिर डाटा गैदरिंग होती है, उसको एक्सपेरिमेंटेशन के जरिए जो भी हाइपोथेसिस बनी है स्टेप पे उसको चेक किया जाता है कि जो भी हमने परिकल्पना की है वो ठीक है या नहीं है, ठीक है। फिर जब हमारे पास रिजल्ट आता है तो उसको फॉर्मुलेट करते हैं, उसको तैयार करते हैं ताकि हम एक्सप्लेनेशन दे सकें कि कैसे हमें, हमने कोई पर्टिकुलर चीज़ सीखी है या करी है।
ठीक है, फिर उसको एनालाइज करते हैं, फिर से इवेल्युएट करते हैं, फिर हो गई हमारी इंक्वायरी मॉडल खत्म। तो अब देखते हैं अच्छे से। तो देखो सबसे पहले क्या है, आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रॉब्लम है। इसमें टीचर बच्चों को एक प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन देता है, प्रॉपर एक्सप्लेनेशन देता है और टीचर ये भी एक्सप्लेन करता है कि किस तरह से बच्चों को इंक्वायरी स्टार्ट करनी है या कैसे आगे बढ़ना है। ठीक है, टीचर ऑब्जेक्टिव भी डिसाइड करता है और स्ट्रेटजीज भी बताता है टाइम टू टाइम जब भी बच्चों को ज़रूरत होती है। सिंपल सी बात है ना, प्रॉब्लम का पता लगाते हैं तो यहाँ पे हमें प्रॉब्लम का पता चल गया। आप क्या करेंगे, हम डाटा गैदर करेंगे, वेरीफाई करेंगे और अपनी हाइपोथेसिस लगाएंगे कि हाइपोथेसिस होती है परिकल्पना करना। परिकल्पना हम कैसे करते हैं, जो भी हमारे पास प्रीवियस नॉलेज है उसके बेस पे हम हाइपोथेसिस लगाते हैं कि कोई पर्टिकुलर प्रॉब्लम कैसे ठीक होगी। अगर ये हाइपोथेसिस यूज नहीं हो रही है देन दूसरी हाइपोथेसिस यूज करेंगे, तीसरी हाइपोथेसिस यूज करेंगे और उसका सॉल्यूशन ढूंढेंगे। Getting my point? Simple सा इसको प्रैक्टिकल यूज में करके देखना, मतलब प्रैक्टिकल एग्जाम्पल लेके देखना कि एक प्रॉब्लम मिली, हमने हाइपोथेसिस बनाई, उस हाइपोथेसिस पे काम करेंगे, मतलब उसको वेरीफाई करेंगे। अगर ये काम नहीं करी देन दूसरी हाइपोथेसिस बनाएंगे। ठीक है, और इसी स्टेप पे बच्चे क्या करते हैं, जो भी नीडेड मटेरियल है, जो भी रिसोर्स है, इसी स्टेप पे बच्चे उसको इकट्ठा करते हैं। इसमें बच्चे क्वेश्चन भी डिजाइन करेंगे कि कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाएं, कैसे आगे बढ़ा जाए और हाइपोथेसिस को कैसे यूज करना है, कैसे और अच्छे से तैयार करना है, वो time to time according to situation चलता रहता है। चलो देन आ गए हम डाटा गैदरिंग फॉर एक्सपेरिमेंटेशन। अब जो भी हमने हमें प्रॉब्लम मिली थी उसको वेरीफाई किया था, मतलब हाइपोथेसिस बनाई, अब उस हाइपोथेसिस को हम एक्सपेरिमेंटेशन के जरिए यूज करेंगे। ठीक है, तो बेसिकली कोई प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है तो उसमें एक्सपेरिमेंट होगा, अगर कोई थ्योरी सब्जेक्ट है देन उसमें हम इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करेंगे, उसको यूज करेंगे। अगर उस सिचुएशन के अकॉर्डिंग फिट होती है तो सही है, अगर फिट नहीं होती देन अगेन हम दूसरी हाइपोथेसिस बनाएंगे और उसको एक्सपेरिमेंट करेंगे, उसको चेक करेंगे। ठीक है, और टीचर टाइम टू टाइम हर एक स्टेप पे बच्चों की हेल्प करता रहेगा जब भी बच्चों को जरूरत है। चलो देन आते हैं फोर्थ स्टेप पे, जिसको कहते हैं फॉर्मुलेटिंग या तैयार करना एक्सप्लेनेशन को। ठीक है, अब हमें देखो, हमें प्रॉब्लम भी पता था, उसको वेरीफाई भी कर लिया, उसको एक्सपेरिमेंटेशन भी कर लिया। अब जो भी रिजल्ट आएगा तो उसको फॉर्मुलेट करेंगे, तैयार करेंगे कि किस तरह से उसको प्रेजेंट करना है। ठीक है, तो वही स्टेप है ये। तो इस स्टेप पे टीचर बताता है कि बच्चों को कैसे रिजल्ट्स को एक्सप्लेन करना है, जो भी रूल ऑलरेडी सेट किए गए थे टीचर के द्वारा। तो फिफ्थ स्टेप पे जो भी हमारे पास डाटा है उसका विश्लेषण करेंगे, उसका मूल्यांकन करेंगे, चेक करेंगे कि जो भी हमारी ओवरऑल हाइपोथेसिस सही है या नहीं है। अगर रिजल्ट हमारी हाइपोथेसिस के अकॉर्डिंग है तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं है देन हम फिर से हाइपोथेसिस बनाएंगे, फिर से वेरीफाई करेंगे सब फिर से एक्सपेरिमेंटेशन करेंगे, देन फिर से उस पर काम करेंगे, ठीक है। मतलब एक प्रॉब्लम मिल गई, उसको चेक करते हैं, उसको एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंटेशन करते हैं, अगर सही है तो वेरी नाइस, अगर सही नहीं है तो फिर से हम हाइपोथेसिस बनाते हैं उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को लेके और फिर से उस पर वही सब काम करते हैं। ये तो सिंपल रियल लाइफ में भी होता है ना कि कोई प्रॉब्लम है, अगर वो प्रॉब्लम ठीक हो रही है तो सही है, नहीं तो फिर उस पर हम दूसरी अप्रोच यूज करते हैं अगर ये अप्रोच ठीक नहीं है तो। ओके, चलो देन आते हैं प्रिंसिपल्स ऑफ रिएक्शन क्या है। तो प्रिंसिपल्स ऑफ रिएक्शन है कि ओवरऑल सिचुएशन में टीचर कैसे हेल्प करता है स्टूडेंट की। तो टीचर का रोल इसमें बहुत बड़ा है। टीचर टाइम टू टाइम बच्चों की हेल्प करता रहता है और बच्चों को डायरेक्ट करता रहता है कि इंक्वायरी और क्वेश्चनिंग अच्छे से करते रहें, ठीक है। टीचर हेल्प करता है कि एनवायरनमेंट बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो। टीचर हेल्प करता है कि बच्चों को एनकरेज किया जाए, मोटिवेट किया जाए, ताकि एक अच्छा और मीनिंगफुल इंटरेक्शन बच्चों में हो और इंक्वायरी और ज़्यादा अच्छे तरीके से होती रहे। टीचर कोऑपरेशन बहुत ही ज़रूरी है Inquiry Training Model में या InquiryTeachingModel में, ठीक है, क्योंकि बच्चों को कई बार खुद से नहीं पता रहता कि कौन सी दिशा में जाना है, तो टाइम टू टाइम अगर बच्चे भटक रहे हैं तो उनको सही दिशा में टीचर ही मूव करेगा, ठीक है। तो टीचर का गाइडेंस बहुत ही ज़्यादा जरूरी है इस मॉडल में। चलो देन आते हैं सोशल सिस्टम या ओवरऑल क्लास का एनवायरनमेंट कैसा होना चाहिए। सोशल सिस्टम का मतलब है कि एनवायरनमेंट कैसा होना चाहिए मॉडल के दौरान। तो इस मॉडल में जो भी एनवायरनमेंट है वो बहुत ही ज़्यादा कोऑपरेटिव या बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होना चाहिए टीचर्स के द्वारा भी और स्टूडेंट के द्वारा भी, ठीक है। टीचर का इसमें बहुत बड़ा रोल है। टीचर ही एनवायरनमेंट को तैयार करने में हेल्प करता है, एक प्लानर की तरह हेल्प करता है ताकि बच्चे अच्छे तरीके से इंक्वायरी को या क्वेश्चनिंग स्किल्स को स्टार्ट कर सकें और एक ओपन डिस्कशन को जगह मिले, ठीक है। ओपन डिस्कशन मतलब जहाँ पे कोई भी अपने आइडियाज को शेयर कर सकता है और टीचर हमेशा टाइम टू टाइम गाइड करता रहेगा। चलो देन आते हैं सपोर्ट सिस्टम। तो सपोर्ट सिस्टम इसमें क्या है? सपोर्ट सिस्टम मतलब जो इसको मदद करेंगे। तो इसमें सपोर्ट सिस्टम है मटेरियल्स, रिसोर्सेज, जो भी ज़रूरी चीज़ें हैं, मतलब बुक्स, टीचिंग एड, सभी चीज़ें ज़रूरी हैं। सप्लीमेंट्री इंफॉर्मेशन भी ज़रूरी है। सपोज बच्चों को ओजोन के बारे में पढ़ना है तो अगर कंप्यूटर्स हैं तो बहुत बढ़िया, सप्लीमेंट्री मटेरियल है तो वो भी बहुत बढ़िया, क्योंकि ये सभी चीज़ क्या करेंगे, बच्चों की जो ओवरऑल नॉलेज है उनको और ज़्यादा एनहेंस करेंगे और बच्चे फिर प्रॉब्लम का और ज़्यादा अच्छे तरीके से सॉल्यूशन ढूंढ सकते हैं, ठीक है। तो सप्लीमेंट्री मटेरियल और रिसोर्सेज बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं एक्सेसरी इंफॉर्मेशन के लिए, ताकि हम अपनी प्रॉब्लम्स को और अच्छे तरीके से सॉल्व कर सकें। तो इस मॉडल में ओवरऑल क्या है, टीचर्स, फेलो स्टूडेंट और लर्निंग रिसोर्स सबसे अच्छे सपोर्ट सिस्टम है, ठीक है। चलो देन आते हैं एप्लीकेशन। तो एप्लीकेशन क्या है, इसको मोस्टली सब्जेक्ट्स में अप्लाई किया जा सकता है अगर टीचर बहुत ही ज़्यादा पोटेंट है और इंक्वायरी मॉडल को अच्छे से स्ट्रक्चर कर सकता है, ठीक है। इसको हर एक लेवल पे, एलिमेंट्री लेवल पे, सेकेंडरी लेवल पे, हायर एजुकेशन में यूज किया जा सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा छोटी क्लासों में इसको यूज नहीं किया जा सकता क्योंकि बच्चों का उतना कॉग्निटिव लेवल या जो बौद्धिक क्षमता है उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होती है, ठीक है। चलो देन आते हैं मेरिट्स या एडवांटेजेस क्या inquiry learning model के। तो ये मॉडल किसी भी सब्जेक्ट में यूज किया जा सकता है, किसी भी टॉपिक में यूज किया जा सकता है अगर टीचर बहुत अच्छा है और इंक्वायरी मॉडल को स्ट्रक्चर कर सकता है। और ख़ासकर साइंस जैसे सब्जेक्ट में और प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स में जहाँ पे प्रैक्टिकल होता है वहाँ पे इंक्वायरी मॉडल को यूज किया जा सकता है बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से। बच्चों की लॉजिकल थिंकिंग को इंक्रीज करता है कि पर्टिकुलर प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व करना है, ठीक है। तो बच्चे सोचते हैं और उनकी लॉजिकल थिंकिंग या रीजनिंग पावर और ज़्यादा इंक्रीज होती है। बच्चों में कॉपरेशन इंक्रीज होता है, है ना। कोई पर्टिकुलर प्रॉब्लम अगर हमें नहीं आती है तो हम अपने दोस्तों से पूछते हैं, ठीक है। तो इसलिए कॉपरेशन इंक्रीज होता है। बच्चों की क्वेश्चनिंग स्किल्स और ज़्यादा एनहेंस होती है, ठीक है। बच्चे पूछना और ज़्यादा अच्छे तरीके से सीख जाते हैं। जब पर जब क्वेश्चनिंग करेंगे तो बच्चे और ज़्यादा एक्सप्रेसिव हो जाएंगे, जो भी उनके आइडियाज़ हैं, ओपिनियन है, उनको और ज़्यादा अच्छे तरीके से एक्सप्रेस कर पाएंगे, ठीक है। चलो डीमेरिट्स क्या हैं? डीमेरिट्स ये हैं कि ये छोटी क्लासों में यूज नहीं किया जा सकते हैं क्योंकि क्रिटिकल थिंकिंग चाहिए, थोड़ी लॉजिकल थिंकिंग चाहिए और छोटी क्लास में इंक्वायरी मॉडल को उतनी ज़्यादा अच्छे तरीके से यूज नहीं किया जा सकता है, ठीक है। इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम चाहिए क्योंकि पहले टीचर पूरा बताएगा पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में, देन बच्चे तभी इंक्वायरी मॉडल को यूज कर सकते हैं, है ना। मतलब प्रीवियस नॉलेज होगी तभी तो हम प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। अगर पर्टिकुलर प्रॉब्लम के बारे में हमें प्रीवियस नॉलेज नहीं है तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है। इस मॉडल में रिसोर्सेज और सप्लीमेंट्री मटेरियल की ज़रूरत होती है ताकि हमें रिजल्ट और ज़्यादा अच्छे तरीके से मिल सके। सपोज किसी एक टॉपिक के बारे में हम जब तीन चार जगह से पढ़ते हैं तो उसका बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से पर्सपेक्टिव क्लियर हो जाता है कि पर्टिकुलर टॉपिक है क्या, पर्टिकुलर प्रॉब्लम है क्या। तो इसमें रिसोर्सेज और सप्लीमेंट्री मटेरियल बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और टीचर की टाइम टू टाइम हेल्प भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो ये था भाई Inquiry Learning Model या inquiry teaching model. तो इसके कुछ रेफरेंसेस हैं, मैं इन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और आप और ज़्यादा अच्छे तरीके से जाके इसको पढ़ सकते हो। हालांकि बहुत ईजी है, बहुत सिंपल वर्ड्स में समझाने की कोशिश करी है मैंने। चलो तो यहीं पे वीडियो होता है ख़त्म। आई होप वीडियो आपको अच्छे अच्छे से समझ में आ गया होगा। आपकी कोई भी क्वेरी है, कमेंट है तो आप प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बता देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.